तो दोस्तों स्वागत है आपका Ecommerce Talks YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम फ्लिपकार्ट के कमीशन के बारे में देखने वाले हैं। अगर आप एक न्यू सेलर हो और फ्लिपकार्ट पे लिस्टिंग करने जा रहे हो तो आपको सबसे पहला जो डाउट आता है वो ये होता है कि हम अपने प्रोडक्ट का प्राइस क्या रखें, क्योंकि जब आप लिस्टिंग करते हो उस समय आपको पता ही नहीं होता है कि इस प्रोडक्ट पे फ्लिपकार्ट कितना चार्ज लेने वाला है, कितना कमीशन कट करने वाला है, कितना शिपिंग फी आपका लगने वाला है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको दो मेथड बताऊंगा जिससे आप चेक कर पाओगे कि आपकी लिस्टिंग के ऊपर जो भी प्रोडक्ट आप लिस्ट कर रहे हो उस पर फ्लिपकार्ट कितना कमीशन, कितना फिक्स फी, कितना शिपिंग कॉस्ट, ये सब कुछ लेने वाला है। तो जो फर्स्ट मेथड है उसमें आपको एक कैलकुलेटर बताऊंगा जिसका यूज करके आप अपना जो चार्जेज है वो चेक कर पाओगे किसी भी प्रोडक्ट का। उसके बाद जो सेकंड मेथड है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि सेलर पैनल पे जा करके आप कैसे किसी भी प्रोडक्ट का जो चार्जेज है वो चेक कर सकते हैं। तो आप ये वीडियो जरूर देखें। अगर आप फ्लिपकार्ट पे न्यू सेलर हो, कोई प्रोडक्ट लिस्ट करने जा रहे हो, आपको चार्जेस नहीं पता है, तो अगर आप कुछ भी प्राइस रख सकते हो तो आपको लॉस लग जाएगा। तो आप सब कुछ चार्जेज वगैरह चेक करने के बाद ही अपना जो प्राइस है वो डिसाइड करें कि आपको कितना प्राइस रखना है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो गाइस, सो आज के वीडियो में हम फ्लिपकार्ट के फीस स्ट्रक्चर को देखने वाले हैं कि आप कोई भी लिस्टिंग कर रहे हो तो उससे पहले आप कैसे चेक कर सकते हो कि जो भी प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हो और जो उसका प्राइस रखना चाहते हो तो कैसे उसका फी स्ट्रक्चर होने वाला है। सो गाइस, फ्लिपकार्ट अगर आपसे मैं चार्जेज की बात करूँ तो फ्लिपकार्ट आपसे चार तरह के यहाँ पर देख सकते हैं चार्जेज आपसे कलेक्ट करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल फ्लिपकार्ट आपसे कमीशन लेता है, तो फ्लिपकार्ट का कमीशन है फर्स्ट ऑफ ऑल। अभी तो बहुत से कैटेगरी में फ्लिपकार्ट ने जीरो परसेंट कमीशन कर दिया है, तो अभी सबसे पहले आपको कमीशन पे करना पड़ता है, then आपको शिपिंग फी पे, पे करना पड़ता है, then आपको collection fee पे करना पड़ता है। ये कमीशन और collection fee डिफरेंट है, ठीक है। collection fee जो होता है वो पेमेंट गेटवे का चार्ज है, यानी कस्टमर ने ऑनलाइन पेमेंट किया है या कैश ऑन डिलीवरी पे पेमेंट किया है तो उसका ये चार्ज है। फिर आपका फिक्स फी है, अमेजोन का एक फिक्स फी है जो आपको देना पड़ता है। तो अगर ओवरऑल आपसे बात करूं कि स्टेटमेंट अमाउंट क्या होता है कि आपको कितना पेमेंट मिलेगा, जो भी आपने ऑर्डर का वैल्यू है उसमें मार्केट प्लेस का फी डिडक्ट होगा, मार्केट प्लेस का फी ये चारों को कल ऐड करके जो होता है उसे मार्केट प्लेस फी कहते हैं। एंड जो भी मार्केट प्लेस फी बन रहा है उसमें 18% का आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। तो अब लोग नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइज अगर मैं शिपिंग फी की बात करूं तो देखिए शिपिंग फी आपको जो है दो रूल यहाँ पर अप्लाई होते हैं। एक तो आप कितना वेट दे रहे हैं और आपको किस लोकेशन से ऑर्डर आया है, लोकल, जोनल या फिर नेशनल। अब लोकल क्या होता है कि आपको अपने ही सिटी से अगर ऑर्डर आएगा तो उसे हम लोकल ऑर्डर कहेंगे। जोनल ऑर्डर वो होते हैं जो आप जिस स्टेट से हो उसके आसपास के अगर स्टेट से आपको ऑर्डर आता है तो उसे जोनल स्टेट का जोनल ऑर्डर कहते हैं। और अगर आपको किसी और स्टेट से ऑर्डर आ रहा है, अगर आप मान लो दिल्ली से हो और आपको नीचे साउथ से ऑर्डर आ रहा है तो फिर आपको नेशनल डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा। अगर यहाँ पर वेट की बात करें, अगर आपका प्रोडक्ट का वेट हाफ के जी तक है तो आपको लोकल में इतना देना होगा और नेशनल में आपका 65 है और जोनल में आपको 51 है। अगर आपका प्रोडक्ट का वेट हाफ के जी से वन के जी के बीच में है तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं, यानी आपने हाफ के जी से बढ़ा दिया है, हाफ के जी से एक के जी के बीच में अगर आपने वेट बढ़ाया है तो आपको चार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। यहाँ पर, यहाँ पर नाइनटीन रुपीज एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। यानी आपका प्रोडक्ट अगर वन के जी तक का है तो आपको सिक्सटी फाइव में ये आप प्लस कर लो ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, सिक्सटी फाइव में आप ट्वेंटी सिक्स प्लस कर लो। फिर अगर आपका प्रोडक्ट डेढ़ के जी तक है तो आप 44 में आप यहाँ पर थर्टीन रुपीज ऐड कर लो, या 51 में या सेवेंटी रुपीज ऐड कर लो। जिस मतलब आप जितना हाफ के जी बढ़ाते जाओगे उतना ये चार्जेस जो है वो आपको ऐड करना पड़ेगा। किसमें ऐड करना पड़ेगा, ये ऊपर वाले जो आप चार्ज देख रहे हो इसमें आपको ऐड करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए आपका जो प्रोडक्ट है वो ट्वेल्व के जी का है, ठीक है, तो ट्वेल्व के जी का है तो आपको ये सारे चार्जेस यहाँ पर ऐड करते जाने पड़ेंगे। जैसे 44 ऐड कर लो, फिर 4 ऐड कर लो, 13 ऐड कर लो, 10 भी ऐड करना होगा, 8 भी ऐड करना पड़ेगा, फिर 7 भी ऐड करना पड़ेगा। तो जो टोटल बनेगा वो आपका फिर चार्ज होगा। नीचे आपको मैं कैलकुलेटर भी दिखाऊंगा और ईजी हो जाएगा आपको, इस, इसकी जो कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी, तो बस मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों इसके बाद बात करें collection fee की, तो collection fee देखिए आपकी एमआरपी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने प्रोडक्ट का एमआरपी कितना रखा हुआ है। अगर आपके प्रोडक्ट का एमआरपी जीरो से सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक है, ठीक है, तो आपको दो परसेंट देना पड़ेगा जो, जो अमाउंट है उसका। मतलब अगर आपने फाइव हंड्रेड रखा है तो फाइव हंड्रेड का टू परसेंट देना पड़ेगा अगर प्रीपेड ऑर्डर है। अगर पोस्टपेड ऑर्डर है और सेवन फिफ्टी से नीचे आपका ऑर्डर है, प्राइस है प्रोडक्ट का, तो आपको पंद्रह रुपये हर ऑर्डर का एक पंद्रह रुपये फिक्स है आपका, ये आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अगर आपका सेवन फिफ्टी से ज़्यादा का प्राइस पे आप सेल कर रहे हो तो प्रीपेड पे आपको दो परसेंट देना पड़ेगा और पोस्टपेड पे भी आपको दो परसेंट देना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपको फिक्स फी देना पड़ता है, ये तो हमारा वो collection fee, फिर देना आपको फिक्स फी देना पड़ता है। अगर आपका प्रोडक्ट का अमाउंट जीरो रुपीज़ से थ्री हंड्रेड रुपीज़ है तो, तो आपको थर्टीन रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर आपका प्रोडक्ट का जो सेलिंग प्राइस है आ, वो थ्री हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में तो इलेवन, एंड फाइव हंड्रेड से थाउजेंड है तो ट्वेंटी फोर, एंड थाउजेंड से प्लस है अगर तो फोर्टी सेवन रुपये ये आपको फिक्स फी देना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके बाद अगर मैं नीचे आपको स्क्रॉल करूँ तो आपको यहाँ देखिए कैलकुलेटर मिल जाता है जहाँ आपको सब कुछ मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर कमीशन आपको देना होता है, collection fee देना होता है, फिक्स फी देना होता है, शिपिंग फी देना पड़ता है, then अठारह परसेंट जीएसटी देना पड़ता है, और टोटल आपको कितना मिलेगा वो आपको यहाँ पर जो है अमाउंट वो मेंशन होता है, how much you make. तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे आप कोई भी प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो जैसे यहाँ पर गोल्ड सेलर के लिए हो या सिल्वर हो या फिर ब्रॉन्ज हो, ये आपको पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो सब मैक्सिमम जो सेलर होता है स्टार्टिंग में ब्रॉन्ज होते हैं, तो ब्रॉन्ज आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलर फुलफिलमेंट कर रहे हो या स्मार्ट फुलफिलमेंट कर रहे हो या फ्लिपकार्ट फुलफिलमेंट है, तो मैक्सिमम हमारा सेलर फुलफिलमेंट ही होता है, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको मिलता है कि आप फ्लिपकार्ट पे सेल कर रहे हो या शॉपसी पे सेल कर रहे हो, तो हम लोग फ्लिपकार्ट का देख रहे हैं तो हम फ्लिपकार्ट के साइड रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको देखना पड़ेगा, आपका प्रोडक्ट का नेम देना पड़ेगा। अगर मान लीजिए मैं चॉपर सेल कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर सेल लिखूंगा चॉपर, ठीक है, चॉपर ये आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको देना पड़ेगा कि आपका सेलिंग प्राइस कितना है, तो मैं मान लीजिए इसे मैं 500 में सेल कर रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको लेंथ ब्रेथ हाइट देना पड़ेगा कि आपको प्रोडक्ट पैक करने के बाद कितना उसका लेंथ ब्रेथ हाइट है। मान लीजिए मेरा लेंथ ब्रेथ हाइट इतना ही है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको देखिए बता देगा कि देखिए अभी जैसे चॉपर पे जो है कमीशन फ्लिपकार्ट नहीं ले रहा है तो जीरो रुपीज हमारा कमीशन हो गया। collection fee दस रुपए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमने पाँच सौ रुपये इसका रखा है प्राइस, तो collection fee हमारा यहाँ पर लग रहा है फाइव हंड्रेड। यहाँ पर देखिए collection fee तो 500 क्या है इसके अंडर है, ठीक है। और ये प्रीपेड ऑर्डर है तो इसका टू परसेंट यहाँ पर इसने चार्ज किया। अगर ये पोस्टपेड होता तो ये हमारा फिफ्टीन रुपीज चार्ज करता। यहाँ पर कहीं भी फिल्टर नहीं दिया है कि आप प्रीपेड या पोस्टपेड पे स्विच करो, तो यहाँ पर वो ऑलरेडी प्रीपेड लेके चल रहा है आपका। तो यहाँ पर देखिए हमें collection fee देना पड़ा, देन फिक्स फी हमें देना पड़ा ग्यारह रुपये। ग्यारह रुपये फिक्स फी क्यों देना पड़ा, देखिए आप यहाँ पे हमारा प्राइस इसके बीच में था इसलिए हमें ग्यारह रुपये यहाँ पे फिक्स फी देना पड़ा। तो यहाँ हमारा फिक्स फी हो गया और शिपिंग चार्ज हमारा सेवेंटी वन रुपीज़ लग रहा है, ठीक है। शिपिंग प्राइस जो है हमारा सेवेंटी वन रुपीज़ लग रहा है। यहाँ पर हमारा ये लोकल हमने सेलेक्ट किया है। इसके बाद अगर आप जोनल देखेंगे तो जोनल में हमारा वन जीरो फाइव हो गया है और नेशनल में हमारा आ, ये ज़्यादा हो गया। तो हम अगर यहाँ पर लेंथ ब्रेथ हाइट अगर कम करते हैं, देख लीजिए यहाँ पर एट कर देते हैं, ब्रेथ एट है, ये हाइट हम लोग फाइव कर देते हैं, तो क्या होगा आपका वैल्यूमेट्रिक वेट कम हो जाएगा। यहाँ पर वन के जी का ये लेके चल रहा है, यहाँ पर वेट टू के जी की जगह हम कर देते हैं वेट जो है हमारा प्रोडक्ट का जीरो पॉइंट फाइव के जी, ठीक है। तो वेट आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो हमारा प्राइस देखिए रिडक्ट हो गया, सिक्सटी फाइव रुपीज़ हो गया। तो वेट आपका जो भी प्रोडक्ट का आपका वेट हो वो आप यहाँ पर दे दीजिए। अगर वन के जी हमारा प्रोडक्ट का वेट है तो हम यहाँ पर दे देते हैं, देखिए नाइन्टी वन रुपीज़। और ये सारे जो कॉस्ट है इन सबको ऐड कीजिएगा तो इसका अठारह परसेंट यहाँ पे जीएसटी कट होकर टोटल हमें इतना मिलने वाला है। तो दोस्तों ये रहा आपको फ्लिपकार्ट का कैलकुलेटर, जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ चैनल पैनल से कैसे चेक कर सकते हैं। सो गाइज आप अपने लिस्टिंग टैब में जब आओगे फ्लिपकार्ट के सेलर डैशबोर्ड में लिस्टिंग देन माई लिस्टिंग, तो आपको अपनी लिस्टिंग शो करेगी। यानी आपके लिस्टिंग के जस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक कैलकुलेटर का भी ऑप्शन मिलता है। तो कैलकुलेटर के ऑप्शन में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप जब कैलकुलेटर के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको सेम कैलकुलेटर यहाँ पर बन जाता है। यहाँ पर क्या है कि आपने जो लिस्टिंग की है उसमें जो भी डिटेल दिया है उसके हिसाब से आपके प्रोडक्ट की जो जो यहाँ पर चार्जेज हैं वो चार्जेज आपको यहाँ मेंशन होते हैं। जैसे यहाँ पर आपको सिर्फ अपना सेलिंग प्राइस लिखना है कि आप किस प्राइस पे सेल कर रही हो। आप जो प्राइस में सेल कर रहे हो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ ही जाएगा। उसके बाद आपको ये सारे चार्जेस शो कर जाएंगे कि इस प्रोडक्ट पे आपको आ, जो है लिस्टिंग आपने यहाँ पर कितने में की है वो आपको शो करेगा। देन कमीशन कितना ले रहा है, जीरो रुपीज़ ले रहा है। देन शिपिंग फी इसका कितना ले रहा है, जो ये आपका लोकल है, ये जोनल, ये नेशनल, ये आप देख सकते हो। फिक्स फी कितना ले रहा है ये आपको यहाँ पता चल जाएगा। देन इसके ऊपर collection fee आपका कितना लग रहा है वो आपको पता चल जाएगा। और टोटल आपको कितना मिलेगा, प्रीपेड ऑर्डर में आपको कितना मिलेगा, लोकल अगर ऑर्डर आया, नेशनल अगर ऑर्डर आया और जोनल ऑर्डर कितना आया, तो ये आपको यहाँ से डायरेक्ट मिल जाएगा, कुछ फिर फिल करने की जरूरत नहीं है। सीओडी में आपको कितना मिल रहा है, कितना नहीं मिल रहा है, ये भी आपको पता चल जाएगा। तो आपको अगर आपको प्राइस बढ़ाना है तो यहाँ से आप प्राइस बढ़ा लीजिए। अगर आपको अपने आप जैसे 500 में सेल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर कितना मिलेगा ये आपको अपडेट करके बता देगा। तो इस तरह आप लिस्टिंग करने के बाद भी अपने लिस्टिंग पे जाकर के चेक कर सकते हैं कि आपको आपके प्रोडक्ट के ऊपर कितना कमीशन लिया जा रहा है और आपको कितना कमीशन यहाँ पर पे करना पड़ेगा। तो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। आज का वीडियो आपसे आपने सीखा हो कि आप कैसे फ्लिपकार्ट पे अपना जो प्राइस है वो चेक कर सकते हैं और लॉस से बच सकते हैं। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए तो कर दिए चैनल को सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you for watching this video.